Dear students, welcome in our channel. इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं class twelfth subject chemistry chapter number ten coordination compounds के बारे में। इससे पहले वाले वीडियो में हम कोऑर्डिनेशन compounds के आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर किस टाइप से किया जाता है, इनके रूल्स वहाँ पर हम सीख चुके हैं। अब यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे और एग्जाम्पल की हेल्प से यहाँ पर देखेंगे कि जो रूल्स है वो किस टाइप से यहाँ पर फॉलो हो रहे हैं। एग्ज़ाम में आपको इस टाइप से यहाँ पर जैसे कॉम्प्लेक्स कंपाउंड दिए हैं, ऐसे कोई से भी टू थ्री कॉम्प्लेक्स कंपाउंड दे देंगे और उनके इस टाइप से यहाँ पर आपको नेम राइट करने के लिए कहा जाएगा। तो आइए सीखते हैं हम यहाँ पर इनके किस टाइप से नेम्स राइट कर सकते हैं। यहाँ पर N आई सी ओ फोर एक हमें कॉम्प्लेक्स कंपाउंड दिया है। ये जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है वो न्यूट्रल टाइप का कंपाउंड है और इसकी जो यहाँ पर जो ये सेंट्रल मेटल एटम दे रखा है, इसकी अगर हम ऑक्सीडेशन स्टेट देखें तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर क्या है, जीरो है। ठीक है, अब इसका अगर हम नेम देखें तो यहाँ पर कार्बोनाइल ग्रुप कितने टाइम है, फोर टाइम है, इसलिए यहाँ पर लिखा है टेट्रा कार्बोनाइल। और क्या है यहाँ पर निकिल है, इसलिए निकिल लिखा है। उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है निकिल की, तो यहाँ पर जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है निकिल की, इसलिए नाम क्या हो जाएगा इसका, टेट्रा कार्बोनाइल निकिल जीरो। ऐसे यहाँ पर ये कॉम्प्लेक्स दे रखा है, कॉम्प्लेक्स के यहाँ पर यानी कि जो ब्रैकेट है इसके साइड में यहाँ पर जब भी कुछ लिखा रहता है, जैसे सी एल थ्री लिखा है इसमें, यहाँ पर सी एल टू लिखा है, तो इस टाइप का जो भी कॉम्प्लेक्स रहेगा वो केटायनिक कॉम्प्लेक्स होता है। ठीक है, कैसा कॉम्प्लेक्स होता है, केटायनिक टाइप का। ये ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का तरीका अलग है, वो आपको बाद में बता दूंगी। अभी आपको ये याद रखना है, इनके ऑक्सीडेशन नंबर जो यहाँ पर दे रखे हैं वही आपको याद रखना है। ठीक है, अब यहाँ पर इसका अगर हमें नेम राइट करना है तो नेम क्या है इसका, कितने टाइम यहाँ पर अमाइन है, सिक्स टाइम है, इसलिए नाम क्या हो जाएगा इसका, hexa ammine, hexa ammine cobalt third chloride. क्या नाम है इसका, hexa ammine cobalt third chloride है ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। ऐसे यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स है ये भी केटायन टाइप का है, इसके ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है। और इसका अगर नेम देखें हम तो नेम क्या है यहाँ पर, यहाँ पर जो अमीन है वो फाइव टाइम है, इसलिए लिखेंगे हम यहाँ पर penta ammine chlorocobalt third chloride. क्या है फुल फॉर्म इसका, penta ammine chlorocobalt third chloride ion. ऐसे ही नेक्स्ट यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो कॉम्प्लेक्स है इसमें देखें दो लिगेंड है यहाँ पर, एक है एन एच थ्री और एक है यहाँ पर एन ओ टू, और कितने टाइम है वो, थ्री टाइम। तो यहाँ पर ये लिगेंड जो है, ये जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है न्यूट्रल टाइप का कॉम्प्लेक्स है, इसमें जो सेंट्रल मेटल एटम है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, तो प्लस थ्री है। जब इसका नेम राइट करेंगे तो नेम क्या बनेगा इसका, ट्राई अमाइन ट्राई नाइट ट्राइटो कोबाल्ट। क्या नाम है इसका? ट्राई अमाइन ट्राई नाइट्राइटो कोबाल्ट। यहाँ पर जो अमीन और नाइट्राइट्रो ग्रुप है वो थ्री थ्री टाइम है, इसलिए ट्राई ट्राई वर्ड यहाँ पर दोनों के आगे लगा हुआ है। ऐसे नेक्स्ट एग्जांपल में यहाँ पर दे रखा है P T N H three six time है, ब्रैकेट क्लोज, फिर सी एल फोर टाइम है यहाँ पर। और कैसा कॉम्प्लेक्स है तो केटाइनिक टाइप का कॉम्प्लेक्स है। इसमें जो प्लेटिनम है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर है यहाँ पर। नेम क्या है इसका, कितने टाइम अमाइन है, सिक्स टाइम अमाइन है। तो पहले हम जो अमाइन है उसका नंबर लिखते हैं hexa ammine platinum, platinum central metal atom है और लास्ट में क्या जुड़ा है, क्लोरीन है यहाँ पर, तो उसका नेम लास्ट में ही आता है ना। Hexa ammine platinum cobalt, sorry cobalt नहीं है, क्लोराइड है, हेक्सा अमाइन प्लेटिनम क्लोराइड। ऐसे ही नेक्स्ट वाला जो एग्जांपल है इसको अगर हम देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या है, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है ये, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है। किसका एग्जांपल है तो डाई अमाइन डाइक्लोरो प्लेटिनम। क्या है ये, डाई अमाइन डाइक्लोरो प्लेटिनम। तो इस टाइप से हम अदर जो एग्जाम्पल्स है उनको भी, उनके भी नेम राइट कर सकते हैं। हमें क्या ध्यान रखना है कि सबसे पहले जो भी यहाँ पर लिगेंड होते हैं ना, उनका हम यहाँ पर नंबर राइट करते हैं और उसके बाद जो भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है उनके नेम यहाँ पर राइट किए जाते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक अब हम देखते हैं Zeise's salt and ferrocene. Zeise's salt देखते हैं पहले क्या होता है। तो ये जो साल्ट है इसके बारे में सबसे पहले डेनिस के एक फार्मासिस्ट थे जिन्होंने इसके बारे में बताया था, 1930 में इसके बारे में बताया था, ठीक है। इसका अगर हम फॉर्मूला देखें तो ये यहाँ पर इसका फॉर्मूला दे रखा है। क्या है फॉर्मूला, के ब्रैकेट के अंदर है यहाँ पर P T C L three और ईटा टू दे रखा है यहाँ पर C two H four. Structure अगर देखें तो इस टाइप की एक स्ट्रक्चर मिलती है इसकी हमें। और ये क्या है, एक टाइप का कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है। यहाँ पर इसमें के जुड़ा है, ये यहाँ पर के लिखा है हमने, है ना। और इस टाइप से यहाँ पर एक स्क्वायर बना है और सी एल सी एल इसके तीनों कोनों पर यहाँ पर ऐड है। बीच में यहाँ पर सेंटर में इसमें प्लेटिनम मेटल है और ये जो मेटल है इसके परपेंडिकुलर यहाँ पर एक बॉन्ड जुड़ा हुआ है जो इथाइलिन को जोड़ता है। इथाइलिन का जो डबल बॉन्ड है ना, इसके यहाँ पर परपेंडिकुलर एक प्लेटिनम से जुड़ा हुआ एक बॉन्ड यहाँ पर प्रेजेंट होता है, ठीक है। और ये जो कंपाउंड है इसको हम बोलते हैं यहाँ पर जीजस साल्ट। सबसे पहले एक जैस नाम के एक साइंटिस्ट थे, फार्मासिस्ट थे, उन्होंने 1930 में इसके बारे में बताया था और उन्हीं के नाम पर इसको जायस, जायस साल्ट या फिर जीजस साल्ट के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पर ये ईटा टू क्या है, तो इसका मीनिंग ये है यहाँ पर कि यहाँ पर जो ये डबल बॉन्ड है ना, इसके थ्रू यहाँ पर ये दोनों ही जो कार्बन्स है ये दोनों ही कार्बन यहाँ पर प्लेटिनम से जुड़े हुए हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पर क्या लिखा ईटा टू। अगर यहाँ पर ईटा फाइव लिखा रहता तो मतलब फाइव ऐसे कार्बन्स रहते जो कि यहाँ पर इस टाइप से एक बॉन्ड के थ्रू जुड़े हुए रहते हैं। जैसे यहाँ पर ये जो रिंग स्ट्रक्चर दूसरी दे रखी है, फेरोसिन का एग्जाम्पल दिया है यहाँ पर, तो फेरोसिन में ये जो पाँचों कार्बन है यहाँ पर, ये एक पेंटागोनल रिंग है और एक पेंटागोनल रिंग नीचे पाई जाती है इसमें, तो ये पाँचों कार्बन अगर इससे आयरन से यहाँ पर जुड़े हुए रहे तो उसके लिए ईटा फाइव लिखा रहता है, ठीक है। अगर तीन कार्बन से जुड़े तो ईटा थ्री रहता है। तो ये है यहाँ पर ईटा का मीनिंग। अब नेक्स्ट देखते हैं फेरोसिन क्या है। तो फेरोसिन क्या है, ये सबसे पहले 1951 में कीले एंड पाउजन के द्वारा इसको डिस्कवर किया गया था। इसका अगर फॉर्मूला देखें तो ये यहाँ पर इसका फॉर्मूला है, क्या है फॉर्मूला यहाँ पर, एफ ई ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर दे रखा है ईटा फाइव, फिर बॉन्ड है सी फाइव यहाँ पर एच फाइव और ट्वाइस दे रखा है, फिर यहाँ पर ये जो ब्रैकेट है बड़ा वाला इसको क्लोज किया गया है। स्ट्रक्चर अगर देखें तो ये सैंडविच लाइक यहाँ पर स्ट्रक्चर होती है, यानी कि यहाँ पर एक पेंटागोनल रिंग ऊपर होती है और दूसरी यहाँ पर नीचे होती है और बीच में यहाँ पर एफ ई प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये जो स्ट्रक्चर है वो किसकी है, फेरोसिन की है। और इसके बारे में सबसे पहले कीली एंड पाउजन नाम के जो साइंटिस्ट थे उन्होंने 1951 में इसके बारे में बताया था, यानी कि इस मॉलिक्यूल को उन्होंने सबसे पहले 1951 में डिस्कवर किया था। जैसे फेरोसिन जो है वो सैंडविच लाइक स्ट्रक्चर में पाया जाता है, ऐसे ही एक और यहाँ पर मॉलिक्यूल है जो कि इसी टाइप से पाया जाता है, इसका नाम क्या है तो डाइबेंजीन क्रोमियम। ये जो डाइबेंजीन क्रोमियम है इसकी स्ट्रक्चर भी इसी टाइप से सैंडविच लाइक होती है, बस यहाँ पर चेंज क्या है, यहाँ एफ ई है तो यहाँ पर सी आर है यानी क्रोमियम है, यहाँ पेंटागोनल रिंग है तो यहाँ पर बेंजीन रिंग्स ले रखी है हमने, है ना। तो ये चेंजेस है दोनों के स्ट्रक्चर में। तो यहाँ पर एग्जाम में टू मार्क्स में पूछा जाता है जीसस साल्ट एंड फेरोसिन, इनकी स्ट्रक्चर भी पूछी जाती है। तो थ्योरी एंड स्ट्रक्चर दोनों ही आपको यहाँ पर अच्छे से लर्न होना चाहिए। And thank you so much for watching this video. Thank you.